खरीफ सीजन अपने पीक पर है, जिसके तहत खरीफ सीजन की मुख्य फसलें पककर तैयार होने लगी हैं। इसके साथ ही रबी सीजन की तैयारियाँ भी शुरू हो चुकी हैं, जिसको लेकर किसानों के साथ ही राज्य सरकारों ने भी अपनी तैयारियाँ तेज कर दी हैं। इसी कड़ी में इस रबी सीजन यानी ठंड के सीजन में राजस्थान में sarson का रकबा बढ़ने की उम्मीद है। इसको लेकर राजस्थान सरकार ने एक अहम फैसला लिया है, जिसके तहत राजस्थान सरकार ने रबी सीजन के लिए प्रदेश के किसानों को 14 लाख किलो से अधिक sarson के बीज बांटने का फैसला किया है। असल में sarson rajshthan की प्रमुख तिलहनी फसल है, जिसे सिंचित क्षेत्रों के साथ ही नमी वाले क्षेत्रों में आसानी से लगाया जा सकता है। sarson की फसल कम लागत और कम सिंचाई में अन्य फसलों की तुलना में अधिक उत्पादन देती है, जिसे रबी सीजन की अन्य फसलों के साथ बोया जा सकता है। वहीं राजस्थान सरकार ने प्रदेश में सात लाख चौंतीस हजार चार सौ चालीस sarson के बीज मिनी किट बांटने का फैसला किया है। प्रदेश सरकार ने राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन तिलहनी के तहत sarson के बीज बांटने का यह फैसला लिया है। किसानों को sarson के बीज के मिनी किट फ्री में दिए जाएँगे। मसलन किसानों से बीज मिनी किट के अवज में किसी भी प्रकार का भुगतान नहीं वसूला जाएगा। प्रत्येक मिनी किट दो किलो का होगा। वहीं रबी सीजन में प्रदेश के अंदर sarson की पैदावार बढ़ाने के उद्देश्य से राजस्थान सरकार ने राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन तिलहनी के तहत sarson के नौ किस्मों के बीज का फ्री वितरण करने का फैसला लिया है। इस फैसले का मुख्य उद्देश्य किसानों तक sarson की नई किस्मों का पहुंचाना है, जिससे उत्पादन में बढ़ोतरी हो सके। राजस्थान सरकार ने प्रदेश में 30 जिलों में sarson के बीज मिनी किट बांटने का फैसला लिया है, जिसके तहत तीन लाख हेक्टेयर में बुआई का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। इसके लिए पात्रता की बात करें तो अनुसूचित जाति और जनजाति के किसानों को प्राथमिकता के आधार पर बीज मिनी किट का वितरण किया जाएगा। तो वहीं केवल सामान्य वर्ग की महिलाएँ ही बीज मिनी किट प्राप्त करने के लिए पात्र मानी गई हैं। बीज मिनी किट का वितरण ब्लॉक स्तर पर होगा और वहीं बीज मिनी किट वितरण के लिए कम से कम 25 हेक्टेयर का क्लस्टर बनाया जाएगा। Bureau report, market times TV.